हेलो गाइस, अपने इस वीडियो में जानेंगे अगर किसी के पेट में अचानक तेज़ दर्द होने लगा है तो इस कंडीशन में उसको कौन सा इंजेक्शन लगाना चाहिए, क्या सावधानी रखनी चाहिए और कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए, तो यही सब जानेंगे अपने इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखें। तो सबसे पहले जान लेते हैं पेट में दर्द होता क्यों है। दोस्तों, पेट में दर्द होने के कई कारण होते हैं, इसका कोई एक कारण नहीं होता है। हमारे पेट में कई सारे ऑर्गन्स होते हैं, जैसे कि लीवर होता है, किडनी होते हैं, स्प्लीन होती है, गाल ब्लेडर होता है, इंटेस्टाइन्स होती हैं। तो इन अंगों में अगर किसी तरह की एबनॉर्मलिटी है, प्रॉब्लम आ गई है, या फिर लीवर का, स्प्लीन का साइज बढ़ गया है, या फिर गाल ब्लेडर में स्टोन हो गई है, तो इस कंडीशन में भी दर्द हो सकता है। सबसे कॉमन रीज़न होता है पेट दर्द का, वो होता है गैस्ट्रोएंटराइटिस। जो हमारी गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट होता है, इसमें सूजन आ जाती है। कभी-कभी बहुत ही ज़्यादा गैस के बॉल्स बनने लगते हैं, बॉल्स डायलेटेड हो जाते हैं, या फिर कुछ लोग इतना ज़्यादा खा लेते हैं या फिर डाइजेशन सही नहीं रहता है तो उनके पेट में एसिडिटी होने लगती है, तो इस वजह से भी पेट में दर्द हो सकता है। अगर कोई पेशेंट आपके क्लिनिक पे आया है और उसको अचानक से पेट में दर्द स्टार्ट हुआ है तो आपको ये अंदाज़ा लगा लेना चाहिए कि पेशेंट को गैस्ट्रोएंटराइटिस हो सकता है या फिर किडनी स्टोन्स हो सकती हैं, क्योंकि स्टोन्स जो होती हैं जब तक किडनी में रहती हैं दर्द नहीं करती, जब वो यूरिनरी ट्रैक्ट में आकर फंस जाती हैं तो पेशेंट को अचानक से तेज़ दर्द स्टार्ट होता है। आपको पेशेंट की हिस्ट्री ज़रूर लेनी चाहिए, उसको पहले भी ऐसा दर्द हुआ है, का कितने दिनों से हो रहा है, अचानक ही हुआ है, तो ये सारी जब बातें जान लेना काफ़ी ज़रूरी होता है। पेट दर्द दो तरह का होता है, पहला होता है एक्यूट एब्डोमिनल पेन और दूसरा होता है क्रॉनिक एब्डोमिनल पेन। जो एक्यूट एब्डोमिनल पेन होता है ये कंडीशन अचानक से ही होती है, जैसे कि पेशेंट खा पी के रात में सो गया और अचानक से ही आधी रात में उसका पेट दर्द बहुत ही तेज स्टार्ट हो गया। क्रॉनिक एब्डोमिनल पेन होता है, ये अचानक ही कंडीशन नहीं बनती है, ये धीरे धीरे प्रॉब्लम क्रिएट होती है। ज़्यादा दिनों से पेशेंट पेट दर्द की समस्या से परेशान रहता है तो इसी कंडीशन को क्रॉनिक एब्डोमिनल पेन कहा जाता है। सबसे पहले तो पेशेंट को सीधे लिटा देना चाहिए और स्टेथोस्कोप से पेशेंट का पूरा पेट चेक करना चाहिए। दोस्तों, पेट में जो दर्द होता है मसल कॉन्ट्रैक्ट की वजह से होता है, यानी कि जो मांसपेशियां होती हैं उनमें ऐंठन होने लगती है, कॉन्ट्रैक्शन होने लगता है, संकुचन होने की वजह से ही पेट में दर्द स्टार्ट होता है। इसके अलावा अगर सिस्ट है, गांठ हो गई है, या फिर फाइब्रॉइड है, फोड़ा है, लीवर अब्सेस है, या फिर किडनी में स्टोन्स हैं, यूरिनरी ट्रैक्ट में स्टोन्स फंस गई है, तो ये सारी कंडीशंस होती हैं, इनमें अचानक से ही पेट में दर्द स्टार्ट हो जाता है। तो अब जान लेते हैं इस कंडीशन में कौन सा इंजेक्शन लगाना चाहिए।
अगर मसल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से पेट में दर्द हो रहा है, यानी कि जो मांसपेशियां पेट की हैं उनमें ऐंठन हो रही है, तो इस कंडीशन में इंजेक्शन नोबल स्पास आरएफ लगाना चाहिए। इसमें डाइक्लोफेनेक होता है और साथ में डाइसाइक्लोमाइन होता है जो मसल को रिलैक्स कर देता है और पेट दर्द बंद हो जाता है। अगर सिस्ट है, स्टोन्स हैं, फाइब्रॉइड्स हैं या फिर फोड़ा हो गया है तो इस कंडीशन में ये इंजेक्शन वर्क नहीं करता है, तब आपको वोवरान इंजेक्शन पेशेंट को आईएम लगाना चाहिए। आपको ध्यान रखना चाहिए जितने भी दर्द के इंजेक्शन होते हैं, जैसे कि नोबल स्पास आरएफ या फिर वोवरान, डायनापार, ये सारे दर्द के इंजेक्शन होते हैं, इनमें डाइक्लोफेनेक होता है, इनको आईएम ही लगाना चाहिए, यानी कि इंट्रामस्कुलर मांस में ही इस इंजेक्शन को देना चाहिए। और इसके साथ में अगर पेशेंट को वॉमिटिंग भी लग रही है तब आपको ये समझ लेना चाहिए कि पेशेंट को डायरिया हो सकता है, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है या फिर एसिडिटी हो सकती है। तो इस कंडीशन में पेशेंट को एसिलॉक इंजेक्शन टू एम एल आई देना चाहिए या फिर आपको पेंटॉप इंजेक्शन आईवी स्टेट यानी कि तुरंत देना चाहिए। वोमिटिंग को रोकने के लिए इमसेट इंजेक्शन आप दे सकते हैं। अगर पेशेंट का बीपी ज़्यादा डाउन है, आप बीपी चेक करिए, अगर बीपी ज़्यादा डाउन है, डिहाइड्रेट पेशेंट है, पानी की कमी है, तो आईवी फ्लूइड पेशेंट को ज़रूर देना चाहिए। जब तक आईवी फ्लूइड नहीं देंगे पेशेंट का पेट दर्द नहीं बंद होने वाला है। अगर इतना ट्रीटमेंट देने के बाद भी पेशेंट को रिलीफ नहीं मिल रहा है, उसका दर्द बढ़ता ही जा रहा है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो पेशेंट को हायर सेंटर रिफ़र कर देना चाहिए। अगर आप जनरल प्रैक्टिस करते हैं, आपको ऐसे पेशेंट अपनी क्लिनिक पे नहीं रोकने चाहिए, उसको तुरंत हायर सेंटर रिफ़र कर देना चाहिए फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए। इन्वेस्टिगेशन में एक्सरे कराते हैं पेट का या फिर अल्ट्रासाउंड पूरे पेट का कराया जाता है, जिससे पता चलता है कि किसी अंग में जो बॉडी का पार्ट है पेट में, उसमें किसी तरह की अबनॉर्मलिटी तो नहीं आ गई। अगर किडनी स्टोन्स हैं वो भी पता चल जाती हैं। तो इन्वेस्टिगेशन के बाद फिर ट्रीटमेंट स्टार्ट किया जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, आपको समझ में आया होगा। अगर किसी को पेट में दर्द अचानक से स्टार्ट होता है, कौन सा इंजेक्शन लगाना चाहिए, क्या सावधानी रखनी चाहिए और क्या गलती नहीं करनी चाहिए। अगर आप इसके बारे में और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, किसी और मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। instagram पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि ऐसा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।